और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, दिल्ली में प्रदूषण लेवल खतरे से ऊपर, दिल्ली के कई इलाकों में aqi का लेवल 300 के पार पहुंच चुका है। वहीं दिल्ली में यमुना का प्रदूषण स्तर भी बढ़ा हुआ है। तो दिल्ली वालों के लिए आपको बता दें कि बहुत ही मुश्किल। हमारे सहयोगी Vimal Kaushik ने जायजा लिया है, आइए देखते हैं। तो दो अलग अलग तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं। एक तरफ आप देख सकते हैं कि दिल्ली में यमुना का जो स्तर है, आप देखिए कि जहरीली, जहां पानी की तरह किस तरह से झाग फैला हुआ है। दूसरी तस्वीर आपको हम दिखा रहे थे कि aqi का लेवल भी बिल्कुल खतरे के निशान के ऊपर पहुंच चुका है और दिल्ली के कई ऐसे इलाके हैं जहां की ऐसी स्थिति बताई जा रही है।
रहकर बादलों की सैर करना चाहते हैं तो आपका स्वागत है देश की राजधानी दिल्ली के ओखला बैराज पर। यमुना की ये तस्वीर बयां कर रही है कि जीवन जीने के लिए जो दो बुनियादी चीज़ें चाहिए उनकी क्या हालत है। हवा और पानी दोनों ही बुरी तरीके से प्रभावित हैं देश की राजधानी दिल्ली में। चाहे air quality की बात करें, चाहे यमुना की स्थिति की बात करें, क्योंकि अब कुछ ही दिनों में छठ पूजा का आयोजन होगा और बड़ी संख्या में श्रद्धालु यहाँ पर आएंगे और हर साल इसी तरीके की अमूमन इस समय ये तस्वीर देखने को मिलती है और इसको लेकर तमाम तरह के दावे किए जाते हैं। तमाम जो अधिकारी हैं जिनकी ये जिम्मेदारी बनती है और जिन्होंने बड़े-बड़े दावे किए हैं, तमाम जो नेता हैं जो अक्सर हर साल यही कहते हैं कि अगले साल यमुना की ये तस्वीर बदल जाएगी। हाँ, तस्वीर तो बदलती है लेकिन और ज़्यादा बदरंग हो जाती है, जैसी तस्वीर अभी फ़िलहाल नज़र आ रही है। यमुना में तस्वीर वाकई में बहुत ज़्यादा डरावनी है, लेकिन उसके बावजूद भी श्रद्धालु, क्योंकि वो अक्सर यहाँ पर आते हैं, अपने पूजा पाठ करते हैं, अपने रिचुअल्स को करते हैं। आज भी बड़ी संख्या में यहाँ पर लोग आए हुए हैं। तो हमारे साथ कुछ लोग हैं जो नोएडा से आए हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम बॉबी है।
अच्छा, आप यहाँ पूजा के लिए आए थे?
जी, पूजा के लिए आए हैं, नहाए भी हैं।
अच्छा, इस पानी में?
जी।
तो नहाने के बाद कुछ शिकायत नहीं होती? जैसे बॉडी पर
शिकायत होती है सर, क्या कर सकते हैं इस चीज़ में बताइए, हमारा काम ही है।
तो आपको डर नहीं लगा कितना गंदा पानी है, कोई बीमारी हो जाए?
गंदा है, गंदा है, डर भी लग रहा है, पर लेकिन नहाना पड़ता है, मजबूरी है हमारी, पूजा करनी है हमें। प्रशासन को, सरकार कोई सुन ही नहीं रही है।
तो अक्सर यहाँ आते हैं या हर साल?
अक्सर आते हैं, हर शनिवार आते हैं, हर शनिवार आते हैं, हर शनिवार पूजा करते हैं, नहाते धोते हैं।
अच्छा, हर शनिवार आते हैं।
अपने जितने भी हमारे भगत हैं, जितने भी सेवक हैं, सभी आते हैं, सब कोई लेके आते हैं, घर परिवार में से बच्चे भी आते हैं, सभी नहा धो के जाते हैं।
हम्म। तो ऐसे में तो कोई बीमारियों का डर बना रहता है इस पानी में? तो
बीमारी का डर बना हुआ है सर, लेकिन मजबूरी है, नहाते हैं।
तो कुछ दिक्कत हुई अभी तक? स्किन एलर्जी वगैरह कोई?
अभी तक अभी तक कोई दिक्कत नहीं है हमें, अभी तक कोई भी हमें कोई शिकायत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। लेकिन एक्सपर्ट तो मना करते हैं इस, इस पानी में जाने से भी कि इस पानी में जाएंगे तो तबीयत खराब हो जाएगी, बीमारी आ सकती है।
नहीं नहीं, हम हर शनिवार को आते हैं, मगर मैं तो काफ़ी दिन में आया हूँ क्योंकि हमारे भगत जी हैं, हमको लेके आए यहाँ पे कि यमुना पे चलो भाई, आज शनिवार है, बाबा का प्रसाद चढ़ाएंगे और सब लोग नहाएंगे और घर पे कुछ परेशानियाँ थी तो हम इस वजह से यहाँ पे आए। तो हमारे भगत जी ले गए तो हम मैं चलो नहाएंगे, तो हम यहाँ नहाने के लिए, स्नान करने के लिए आए और अपनी पूजा पाठ करने के लिए।
तो नहा लिया आप?
नहा लिए जी, मैं भी नहा लिया, सब बच्चे नहा लिए।
पानी से क्या बदबू भी यहाँ तो, क्योंकि यहाँ खड़े हो रहे हैं तो बदबू भी आ रही है पानी से।
हाँ, थोड़ी स्मेल आ रही है जी, आ रही है स्मेल तो आ रही है, मगर क्या करें, मजबूरी में नहाना पड़ता है जी।
हम्म। बिल्कुल देखिए यही महत्वपूर्ण बात है, क्या करें, मजबूरी में नहाना पड़ता है। आप आप कहाँ से आए हैं आप लोग?
बरोला से पूरा परिवार है घर है।
अच्छा, आप सब पूरे पूरे परिवार है, ये पूरा परिवार है। तो ऐसे छोटे छोटे बच्चों को आ, ये भी नहाए हैं?
ये सब लोग नहाए, ये छोटे भी नहाए, सब नहाए।
ये सबको निलाया, सबको निलाया।
ये देखिए ये क्योंकि ये खानदानी इनके आ, अपने परिवार के जो आ, वो है पूजा पाठ के लिए हर शनिवार को यहाँ पर पहुँचते हैं और ये ये जानते हैं कि इस पानी में जाना कितना खतरनाक है, लेकिन उसके बावजूद भी मजबूरी में इनको जाना पड़ता है क्योंकि ये नोएडा से आए हैं और जो नोएडा की तरफ जो हिंडन निकलती है उसकी हालत तो और भी ज़्यादा ख़राब है, इससे भी बहुत ज़्यादा बुरी कंडीशन है।
खानदानी रीत होती है और।
तो आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं। लेकिन लोग जो है उनके पास कोई चारा नहीं है, उन्हें अपने पूजा पाठ करनी है, जिसके यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बड़ी संख्या में लोग आए हुए हैं, पूरा परिवार आया हुआ है जो यहाँ पर पूजा पाठ करने के बाद अब यहाँ से जा रहा है और ये हर शनिवार को यहाँ पर आते हैं और ऐसे ही इसी पानी में स्नान करने के लिए मजबूर है। लेकिन लगातार अधिकारी और सरकार दावे करती है कि ये पानी जो है वो पूरी तरह नुकसान नहीं करेगा। जिस तरीके की बातें कही जाती है कि इस पानी में नहाने से, क्योंकि कई एक्सपर्ट्स का मानना है कि इस पानी में नहाने से कई बीमारियां हो सकती हैं, स्किन एलर्जी हो सकती है, लेकिन उसके बावजूद भी लोगों के सामने कोई और चारा नहीं है। तो सर कलिकात के साथ Vimal Kaushik, News24. देश की राजधानी दिल्ली में केवल यमुना नदी का पानी ही जहरीला नहीं हुआ, बल्कि दिल्ली की हवा भी जहरीली है। इस वक्त अगर air quality इंडेक्स की बात करें तो ये 200 से पार जा पहुंचा है और कुछ कुछ इलाके जो कि प्रदूषण के लिए जाने जाते हैं वहां पर ये 300 का आंकड़ा भी पार कर चुका है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सर्दियों की शुरुआत भी नहीं हुई, उसके बाद तस्वीर इस तरीके से भयानक हो चली है। वैसे तो दिल्ली के लोगों को आदत है, साल में ऐसे शायद गिने चुने ही दिन होते होंगे जब वो साफ हवा में सांस ले पाते हों। अक्सर दिल्ली में air quality हमेशा पुअर ही रहती है, लेकिन अब धीरे धीरे जैसे जैसे तापमान गिरेगा वैसे वैसे पोल्यूशन और ज़्यादा बढ़ेगा और जो air quality इंडेक्स है वो खतरनाक से बेहद खतरनाक और फिर एक ऐसी सिचुएशन में पहुंच जाएगा जब दिल्ली वालों के लिए सांस लेना दूभर हो जाएगा। अगर लोधी रोड इलाके की बात करें, यहाँ चारों तरफ ग्रीनरी है, लेकिन उसके बावजूद यहाँ का air quality इंडेक्स इस वक्त अगर पी एम टू पॉइंट फाइव और पी एम टेन की बात करें तो दोनों ही दो सौ से ऊपर है। और इसके अलावा जो आनंद विहार है, आर के पुरम है और जो रोहिणी का इलाका है, मधुबन चौक का इलाका है, यहाँ पर जहाँ अक्सर पोल्यूशन का स्तर बहुत ज़्यादा खतरनाक रहता है, तो आज भी उसी तरीके की तस्वीर air quality इंडेक्स बता रहा है। आनंद विहार की बात करें तो साढ़े तीन सौ से पार निकल गया, आर के पुरम में भी लगभग इतना ही है। तो यानी कि दिल्ली के ज़्यादातर इलाकों में पोल्यूशन का स्तर लगातार खराब से बेहद खराब और फिर खतरनाक स्थिति में जाने लग गया है।